Hello everyone, exercise 2.17 question number four, किस राशि का एक वर्ष छः मास में three one upon two percent वार्षिक दर से साधारण ब्याज चौतालीस रुपये दस पैसे हो जाएगा? हमें फाइंड आउट करना है राशि, मूलधन। ओके, सॉल्यूशन देखते हैं। हमें जो गिवन है क्वेश्चन में, हमें गिवन है समय। समय हमें कितना दिया गया है? एक वर्ष छः माह। तो हम इसको किस में चेंज करेंगे? वर्ष में हमें चेंज करना है। एक वर्ष वन एज इट इज़ रहेगा। सिक्स मंथ्स को हमें चेंज करना है ईयर में। तो वन ईयर में कितने मंथ्स होते हैं? ट्वेल्व। तो सिक्स को ट्वेल्व से डिवाइड कर देंगे तो ये कैंसिल हो जाएगा। यहाँ पे सिक्स वन ज़ा सिक्स, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, तो ये वन अपॉइंट टू, तो ये आ जाएगा मिक्स फ्रैक्शन में वन, वन अपॉइंट टू। इसको सॉल्व करेंगे, टू वन ज़ा two and plus one three, three upon two आ जाएगा, थ्री अपॉइंट टू वर्ष। ओके, देन हमें दर दी गई है, ये भी हमें मिक्स फ्रैक्शन में गिवन में गिवन है थ्री वन अपॉइंट टू। इसको भी सॉल्व करेंगे, टू थ्री ज़ा six plus one seven, seven upon two percent. और ब्याज, ब्याज हमें दिया गया है फोर्टी फोर रुपीज़ टेन पैसे। इसको भी हम रुपए में चेंज करेंगे। कैसे चेंज करेंगे देखते हैं। ओके, सो हमें यहाँ पे वन रुपी में कितने पैसे होते हैं? हंड्रेड पैसे होते हैं। तो वन पैसे में कितने रुपीज़ होंगे? वन अपॉन हंड्रेड। यहाँ पे ज़्यादा थे हमारे पास, तो ज़्यादा जब हम लेस करते हैं तो डिवाइड करते हैं। ओके, तो वन पैसे में वन अपॉन टेन रुपी हो जाएंगे। तो टेन पैसे हमें फाइंड आउट करना है, टेन पैसे को रुपी में चेंज करना है, तो टेन पैसे इज इक्वल टू आ जाएगा ten upon hundred rupees. Okay, तो हमें दिया गया forty four rupees as it is रहेगा, प्लस यहाँ पे अब इसमें क्या करेंगे, जो टेन पैसे था वो रुपी में चेंज हो गया, ये आ गया वन अपॉन टेन। ओके, तो इसको प्लस करेंगे तो ये हो जाएगा टेन से फोर्टी फोर को मल्टीप्लाई करेंगे, ये आ जाएगा four forty plus one as it is, पूरे के अपॉन में यहाँ पे टेन आ जाएगा, तो ये हो जाएगा four forty one upon ten. इसको डेसिमल में चेंज करेंगे, आ जाएगा four forty forty four point one rupee. Okay, तो ये चेंज हो गया रुपीज़ में। ओके, तो साधारण ब्याज हमारे पास कितना आ गया, four forty four point one rupee. Okay, अब हम फाइंड आउट करेंगे मूलधन। सेम वे जो हमने प्रीवियस प्रीवियस जो क्वेश्चन में किया है वो फॉर्मूला क्या रहता है, ब्याज इंटू हंड्रेड अपॉन समय इंटू दर। तो वैल्यूज पुट करेंगे, ब्याज कितना है forty four point one into hundred and समय कितना है थ्री अपॉन टू एंड दर सेवन अपॉन टू। अब सॉल्व करेंगे इसको तो ये कितना आ जाएगा फोर्टी फोर पॉइंट वन, इसका डेसिमल रिमूव करेंगे आ जाएगा forty four upon ten into hundred as it is, और ये जो थ्री एंड सेवन इसके अपॉन में ही रहेगा और ये इसके डिवीजन में है, इसको मल्टीप्लिकेशन में चेंज करेंगे तो वो टू कहाँ चले जाएंगे, ऊपर आ जाएंगे ये। ओके, तो मल्टीप्लाई हो जाएंगे यहाँ पे two into two, then cancel zero two one zero cancel here, three से कैंसिल थ्री वन ज़ा थ्री, ये हो जाएगा यहाँ पे थ्री वन ज़ा थ्री, वन लेफ्ट here, four three ज़ा ट्वेल्व, अगेन टू यहाँ पे रह रहा है तो सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, तो ये आ जाएगा वन फोर्टी सेवन। अब वन फोर्टी सेवन को कैंसिल करेंगे सेवन से, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, सेवन वन ज़ा सेवन, तो कितना रह रहा है हमारे पास, ये आ गया twenty one into ten into two into two. Okay, यहाँ पे लिख लेंगे twenty one into ten into two into two, इसको मल्टीप्लाई करेंगे ये आ जाएगा एट फोर्टी रुपीज़। तो हमारा आंसर यहाँ पे आ गया eight hundred forty rupees answer.
Then question number five, किसी राशि का टू वन अपॉन टू वर्ष में चार परसेंट साधारण ब्याज की वार्षिक दर से वन ज़ीरो फाइव सिक्स रुपये रुपये जो है मिश्रधन होता है। ओके, तो राशि ज्ञात करो। इसमें भी हमें क्या फाइंड आउट करना है, मूलधन फाइंड आउट, सॉरी इसमें पहले हमें क्या फाइंड आउट करना है, किसी राशि का टू वन अपॉन टू वर्ष में साधारण ब्याज की वार्षिक दर से एक हज़ार छप्पन रुपये मिश्रधन है, तो राशि हमें फाइंड आउट इसमें करनी है, मूलधन ही फाइंड आउट करना है इसमें भी। ओके, सो हम यहाँ पे ले लेते हैं मूलधन। मूलधन को हम ले लेंगे हंड्रेड रुपीज़ एंड दर हमें गिवन है फोर परसेंट एंड समय two one upon two mix fraction में गिवन है। इसको सॉल्व करेंगे टू टू ज़ा फोर and one five five upon two वर्ष आ गया। साधारण ब्याज फॉर्मूला रहता है मूलधन इंटू दर इंटू समय बटे हंड्रेड, तो ये आ जाएगा हंड्रेड मूलधन हमने लिया है इंटू फोर, दर हमारे पास फोर परसेंट है एंड समय कितना है फाइव अपॉन टू, तो फाइव अपॉन टू आ जाएगा एंड अपॉन में हंड्रेड है तो हंड्रेड यहाँ पे आ जाएगा। हंड्रेड टू हंड्रेड कैंसिल हो जाएगा, टू से फोर, टू टू ज़ा फोर, तो ये आ जाएगा फाइव टू ज़ा टेन, टेन रुपीज़ हमारे पास क्या आ गया साधारण ब्याज। अब मिश्रधन, मिश्रधन का फॉर्मूला कितना होता है, मूलधन प्लस साधारण ब्याज। क्या होता है, मूलधन प्लस साधारण ब्याज। तो मूलधन हमने लिया था हंड्रेड प्लस साधारण ब्याज कितना है टेन, तो ये हो गया एक सौ दस रुपये। ओके, मिश्रधन एक सौ दस रुपये है तो मूलधन हमने कितना लिया था स्टार्टिंग में हंड्रेड रुपीज़। ओके, अब मूलधन एक रुपये है तो मूलधन कितना हो जाएगा hundred upon one hundred ten, but हमें गिवन है क्वेश्चन में मिश्रधन एक हज़ार छप्पन रुपये है तो हमें फाइंड आउट करना है मूलधन। ये चीज़ हमें कहा गया था कि हमें मिश्रधन इसमें गिवन है क्वेश्चन में ऑलरेडी एक हज़ार छप्पन रुपये है तो हमें फाइंड आउट करना है मूलधन। तो ये हो जाएगा one hundred upon one hundred ten into one zero five six, cancel हो जाएगा ज़ीरो टू ज़ीरो, इलेवन से कैंसिल हो जाएगा, ये आ जाएगा ninety six, then ninety six into hundred कितना आ जाएगा nine sixty rupees answer here.